स्ट्रीट साइड momos तो हर कोई खाता है, लेकिन क्या आपने कभी हल्दीराम में जाके momos खाए हैं? वेल well, वही पता करने के स्ट्रीट्स वाले बढ़िया या हल्दीराम के हम पहुँच गए पहले हल्दीराम। एंड वैसे आप हल्दीराम आते हो तो क्या देखते हो? चाट पापड़ी छोले भटूरे वगैरह। लेकिन आज हम थोड़ा ट्विस्ट करने वाले हैं कहानी में क्योंकि आज हम momos ट्राई करने वाले हैं यहाँ के। एंड इनके नए वाले मेन्यू में वैसे तो काफ़ी सारी चीज़ें थी लेकिन हम वेज एंड पनीर momos करेंगे जिनमें फाइव पीस आने वाले हैं। इन momos के मैंने करीब 125 पे करे हैं एंड पाँच पीस आए हैं, मैंने 25 पर momo. और साथ में ये चटनी दी है जो मुझे ज़्यादा तीखी तो लग नहीं रही है। चलो अंदर से देखते हैं कि momos की फीलिंग क्या है। वेज एंड पनीर बोला था ना, ये तो वेजिटेबल ही वेजिटेबल दिख रही है, पनीर का है भाई। मतलब शायद कैमरे में आ नहीं पाया, एकदम ये छोटा सा पनीर का पीस डाला हुआ था इतने सारे वेजेस के अंदर। चलो खा के बताते हैं। खाने में काफ़ी एवरेज है, हालाँकि 125 पे करे लेकिन पनीर भी नहीं दिया यार।
अभी हम आ गए स्ट्रीट साइड momos ट्राई करने, चलिए चलते हैं।
अब सिंस वहाँ पे हमने वेज एंड पनीर momos करे थे तो यहाँ पे भी हम पनीर वाले momos ही ट्राई करेंगे, तभी तो अच्छे से डिफरेंस बता पाएँगे ना कि उसमें ज़्यादा था या फिर इसमें ज़्यादा था। जैसा कि आप देख सकते हो बटर की अच्छी खासी लेयरिंग करी जा रही है। हाँ, साइज़ में हल्दीराम से मेरे को थोड़े छोटे दिख रहे हैं, लेकिन ऊपर से मसाला भी डाल रहे हैं, धनिया पत्ती भी डाल रहे हैं, तो काफ़ी अपीलिंग वाला मामला तो लग रहा है। चलिए ट्राई करते हैं एंड बताते हैं। ओ बाय द वे मैं ये बताना भूल गया है, यहाँ पे दो ग्लास सूप भी मिले थे एक हाफ प्लेट momos के साथ में, एंड momos इतने पाइपिंग हॉट थे मैं बता नहीं सकता यार। और जैसे ही मैंने खोला ना, वेजिटेबल के अलावा पनीर के मोटे मोटे पीसेस देख के ना थोड़ा दिल खुश सा हो गया। हालाँकि यहाँ पे बैठने की जगह नहीं थी, आप स्ट्रीट साइड खड़े होके इसको खा सकते हो, बट हाँ तीन तरह की चटनियाँ भी थी। एंड जैसे ही मैंने डिप किया एंड बाइट मारा, सही में मज़ा आ गया। मतलब ये तो नक्की है कि momos खाने का असली मज़ा स्ट्रीट साइड ही है। और हाँ, ये फ्री का वेजिटेबल स्टॉक के नाम पे जो सूप दिया है उसका भी मज़ा अलग ही था। सॉरी हल्दीराम, इस बार तो street food जीत गया।